Hello again guys to another Greek mythology episode. जैसे पुराने या प्रीवियस podcast में आपने जैसे देखा, मैंने पहले बात की थी ज़ूस और प्रोमीथियस के बारे में, Abhishek ने कहानी बताई थी daedalus के बारे में, और आज हम बात करेंगे daedalus के लड़के के बारे में। सो आज का भी स्टोरी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। It's also human based story, इसमें भगवान का कोई ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं है ग्रीक गॉड का पर से। और yes, without wasting time again Abhishek, go for it.
तो आज का podcast पिछले podcast से बहुत ज़्यादा रिलेट करता है because वहीं से एक पोजीशन से शुरू होता है ये स्टोरी। छोटा सा आपको क्विक आपको रिकैप देता हूं कि daedalus कौन था। वो एथेंस में एक बहुत बड़ा इनोवेटर था। उसने गुस्से में और जलन में अपने ही नेफ्यू को मार दिया क्योंकि उसको लग रहा था कि अब उसका नेफ्यू उससे ज़्यादा टैलेंटेड होगा, और इसकी वजह से उसको एथेंस से बैनिश करके क्रीट भेजा गया। क्रीट में राजा मीनोस जो है, किंग मीनोस के अंडर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, इतना कि उन्होंने एक लैब्रिंथ बनाया था, एक भूल भुलैया बनाया था, जहाँ पे उन्होंने हाफ बुल हाफ ह्यूमन जो मीनोटोर था उनको कैद किया था। अब जब ही पिछले एपिसोड में मैंने बताया शिप ऑफ थीसियस में कि थीसियस ने कैसे मीनोटोर को स्ले किया और उस किंग की बेटी एरियडने को लेके वो भाग गया, तो किंग बहुत गुस्सा हो गया कि यार ये कैसा हो गया कि एथेंस से एक लड़का आके, एथेंस का एक प्रिंस आके उसने पहले तो मेरे अग्रीमेंट तोड़ा जो एथेंस के लड़कों का था, सबको रेस्क्यू करके लेके गया, और ऊपर से उसने मेरे मॉन्स्टर मीनोटोर को मार डाला। तो मीनोस बहुत गुस्सा हो गया and he had to put a blame on someone. तो उसको रियलाइज होता है कि daedalus हैड हेल्प्ड, उसने हेल्प किया था वो स्ट्रिंग का एक बॉल देके। तो अब उसकी बेटी तो नहीं है सजा देने के लिए, तो वो बोलता है कि daedalus तुझे सजा दूंगा। बट अगेन daedalus बहुत अच्छा क्राफ्ट्समैन है, बहुत अच्छा इनोवेटर है, जिसका किंग को यूज होगा, king wants to use him. तो उसको सजा कैसे दे, उसको मार नहीं सकता। तो वो क्या करता है, वो उसी लैबरिंथ में उसको कैद करा देता है कि तूने जिस भूल भुलैया को बनाया तो उसी में कैद होगा। ऑल्दो इसके बहुत सारे वर्जन है। एक वर्जन ये है कि बहुत बड़ा टावर होता है उस क्रीट वाले आइलैंड के पास में, जहां पे वो उसको रख देता है। बट ये कहानी में ये समझना थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है कि जिस इंसान ने जो बनाया था वही में वहां पे ही जाके वो कैद हो गया। तो daedalus को और उसका जो बेटा था icarus, उन दोनों को उसने वहीं पे कैद कर दिया। अब जब भी daedalus कैद हो गया, उसने रियलाइज किया कि हमको आज़ादी चाहिए, मैं और मेरा बेटा आज़ाद होना चाहते हैं, हम यहाँ पे कैद नहीं करना चाहते कि जब किंग मीनोस बुलाया गया हम उनने उनके लिए कुछ बना दिया और हमारी ज़िंदगी हमेशा इसमें ही बीत के रह गई। सो वो एक प्लान करता है कि I will do something to get out of it, but I don't know what. But उनको पता है कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग और स्मार्ट इनोवेटर है, he can actually figure out something.
तो एक दिन वो ऐसी स्काई की तरफ देख रहे थे and he see lots of birds flying, और वो रियलाइज करते कि ये पक्षियाँ उड़ कैसे रही है। तो ये बर्ड्स अपने पंख को फ्लैप करके फड़फड़ा के उड़ते हैं। तो उन्होंने रियलाइज किया कि क्यों ना मैं हम दोनों के लिए, मेरे लिए और मेरे बेटे icarus के लिए वैसे पंख बनाऊं। तो जब ही वो पक्षियाँ ऊपर से उड़ के जाते थे ना, तो उनके एक दो फेदर्स गिरते थे। तो उन्होंने वो एक दो फेदर्स इकट्ठा करने चालू किए और उसने अपने बेटे icarus को बोला कि तू पूरे जहाँ पे भी जा सकता है, जितना भी एरिया कवर कर सकता है देख, और जहाँ पे भी तुझे एक वुडन टुकड़ा मिले वो उठा के लेके आना। वहाँ पे गार्ड्स मोमबत्ती भी रख के जाते थे, कैंडल्स रख के जाते थे, तो हर रात ताकि उनको रोशनी मिले, तो वो कैंडल्स भी कलेक्ट करने लग गया Daedalus. So he was collecting three things, wood, feathers and candles, and he reached a time that he had enough candle, wood and feathers. तो उसने वो वुड का एक हल्का सा स्केलेटन बनाया और उसमें वैक्स का मदद से उसने उन्हें पंख चिपकाए, जो फेदर्स उन्होंने कलेक्ट किए थे वो चिपकाए, and he actually creates two giant wings which will help them fly. उन्होंने एक खुद पहना और अपने एक बेटे को पहनाया और उन्होंने कहा कि देखो, we will use this to get our freedom, but there are certain rules, कुछ आपके रूल्स है जो आपको फॉलो करनी पड़ेगी अगर हम चाहते हैं यहाँ से ठीक से हम उड़ के जिंदा निकल सके। पहला, समुंदर के ज़्यादा करीब नहीं उड़ना है, क्योंकि समुंदर की ठंड से और ये मॉइस्चर से तुम्हारा पंख स्टिफ हो जाएगा और तुम ठीक से तुमको लैटिट्यूड भी नहीं मिलेगा उड़ने के लिए, तो तुम उड़ नहीं पाओगे और तुम गिर जाओगे। दूसरा, आसमान के ज़्यादा ऊपर भी मत जाओ, ज़्यादा ऊंचाई पे भी मत उड़ो, क्योंकि सन की गर्माहट से तुम्हारा वैक्स पिघल जाएगा और तुम हवा से गिर जाओगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस थे। तो उन्होंने बोला कि हमको मिडिल ग्राउंड लेके उड़ना है, हमको समुद्र और आसमान के एकदम मिडिल ग्राउंड में उड़ना है, सेंटर में, तो तुम मुझे फॉलो करो। ऐसा daedalus अपने बेटे icarus को बता देता है। तो ठीक है, they wear those wings and they start taking off, और वो टेक ऑफ करके they start using the wind that is flowing to fly. Starting में उनको बहुत तकलीफ होती है कि they are trying to manage the wind and whatever is going around, but after struggling for some time उनको मोमेंटम मिल जाता है। वो रियलाइज करते हैं कि okay we can fly, and they start flying. अब daedalus जब उड़ रहा है, icarus उसके पीछे उड़ रहा है, icarus रियलाइजेस कि वाह, मैं उड़ सकता हूँ, कोई भी और इंसान उड़ नहीं सकता, मैं उड़ सकता हूँ। And he starts feeling like a god. उन्हें लगने लगता है कि अपुनिज भगवान है, <laughs> उनको लगता है कि वही भगवान है, और वो बहुत जोर से उड़ने लगते हैं। He starts flapping his wings a lot, इतना कि वो देखते हैं कि वो और हाइट गेन कर रहे हैं, वो और ऊंचाई में उड़ पा रहे हैं। फिर वो सोचते हैं कि मैं तो और ऊंचा उड़ सकता हूँ, यहाँ पे तो बहुत स्ट्रांग, मुझे बहुत स्ट्रांग फील हो रहा है कि मैं तो पूरा राज कर सकता हूँ। और वो नीचे देखते हैं कि कितने सारे इंसान हैं, जानवर है, कोई उड़ नहीं पा रहा, मैं उड़ पा रहा हूँ। और जो पक्षी या बर्ड्स उड़ रही है, मैं उनसे भी ऊंचा उड़ सकता हूँ, और वो तो कितने छोटे से क्रीचर है, मैं तो बहुत पावरफुल हूँ। और ये देख के वो और ऊंचा उड़ने लगता है।
उसके पिता daedalus देखते हैं एंड he says कि icarus रुक जा, इतना ऊंचा मत उड़, मैंने तुझे वार्निंग जो दिया था वो याद कर। बट icarus अपने जो नए पावर के जोश में, नए एड्रेनलिन में इतना ज़्यादा वो भावुक हो जाता है कि he starts flying higher and higher, so much that he starts flying closer to the sun. वो इतना ऊपर जाता है कि सन की गर्माहट से, जैसे उसके पिता daedalus ने कहा था, the wax starts melting. फिर एक एक करके फेदर गिरने लगते हैं एंड उसका पूरा जो विंग्स होता है वो टूटने लगता है एंड उसका पूरा स्ट्रक्चर बिगड़ जाता है। The moment that happens, Icarus starts falling from straight that high down straight, full speed में वो नीचे आता है, समुंदर पे गिर जाते हैं। daedalus ये देख के बहुत ज्यादा शॉक में आता है and he flies to rescue his son. वो पानी में जाते हैं और उनको अपने बेटे icarus की लाश मिलती है। And this is the story of the boy who flew too close to sun. This is the story of Icarus's flight and fall. और ये स्टोरी से हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, but before I talk about the lessons, there is an important thing that I wanted to mention, the similarity of Greek mythology stories with Hindu mythology, जो हमने पिछले एपिसोड्स में भी हमने वर्णन किया था, उसका बातचीत किया था हमने उसके बारे में कि किसे जूस इंद्र भगवान से सेम सीमित होता है, जैसे जूस ने बोर का अवतार लिया था, विष्णु भगवान ने भी बोर का अवतार लिया था। So there were these two similarities that we talked about. इसमें सिमिलैरिटी है, अगर आप सबको पता होगा हनुमान का स्टोरी, कि हनुमान जब भी छोटे थे तो उनको एक आम दिखता है जो बेसिकली होता है सन, और उनको सन को खाना होता है आम समझ के, तो he starts flying towards the sun और सन की गर्माहट से वो गिर जाते हैं। तभी उनके जो पिता होते हैं Pawan Dev, who is the god of wind, उनको पकड़ते हैं और साइड में ले जाते हैं। Although that story ends differently, यहाँ पे greek mythology में ये story ends totally differently. But इस स्टोरी का मॉरल क्या है? What do we learn from this? What do you think Hardik we learn from this?
ज़्यादा उड़ने
It's exactly well said, वो वेल सेड, ज्यादा उड़ने का नहीं। The story talks about exactly that.
Know your limits before you start flying high. You can fly if there is no restriction in flying high, but you should know when to fly high.
Exactly, इसलिए हम लोग छोटी मोटी चीजें कहते हैं ना कि यार ये चने के झाड़ पे मत चढ़ या सातवें आसमान में मत जा। It's the thing कि आपको सक्सेस मिलेगा, पावर मिलेगा, बट एरोगेंट मत होइए इतना कि इतनी ऊंचाई तक जाए कि आपको सीधा नीचे गिरना पड़े। जो हम कितने रियल लाइफ एग्जाम्पल देते हैं कि that people become very successful और अपने खराब बिहेवियर, एटीट्यूड्स और अपने घमंड में वो गिर जाते हैं। वो तो सारी स्टोरी है कि अहंकार तो रावण का भी नहीं टिका था। So one of those stories. But इसमें एक बहुत अच्छा एलिमेंट है अबाउट बॉटम। daedalus के दो इंस्ट्रक्शंस थे, एक था कि ज़्यादा ऊपर मत जाना और दूसरा था ज़्यादा नीचे भी मत उड़ना। इस इसका मतलब कि आपको हमेशा बिलो एवरेज नहीं रहना, you have to fly, आपको उड़ना है, आपको आगे बढ़ना है, आपको अपनी सारे गोल्स अचीव करना है, but maintain a balance. And this brings us to the end of the third podcast that we did on Greek mythology. I hope you all liked it. आप सबको जितना मुझे मज़ा आया और हार्दिक को मज़ा आया ये स्टोरीज पढ़ने में और सुनाने में, I hope आप सबको भी सुनने में और देखने में मज़ा आया होगा।
Yes, thank you so much for watching, thank you so much for listening. हम और भी ज़्यादा स्टोरीज लाएंगे greek mythology के बारे में, because बहुत ही ज़्यादा वास्ट कॉन्सेप्ट है, बहुत ही ज़्यादा वास्ट स्टोरीज है, बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड है। तो हम लाते रहेंगे स्टोरीज, आप सुनते रहिएगा। प्लीज़ कमेंट कीजिए अगर आपको कोई स्पेसिफिक स्टोरी है जिसके बारे में जानना है या कोई स्पेसिफिक कैरेक्टर है जिसके बारे में जानना है, तो उसके कैरेक्टर के रिलेटेड हम एकदम कॉन्सेंट्रेटेड लंबा सा podcast भी बनाएंगे, 1 घंटे या 2 घंटे का, if you are willing to listen. And yes, thank you so much for listening. Keep celebrating the power of your minds and thank you.